Welcome in RSK Maths Monitor chapter हमारा eleventh exercise 11.2 sum number six. Find the value of X Y Z. In figures के अंदर जो एंगल है उनको डिनोट किया है एक्स वाई या एक्स वाई जेड से। हमने इन एंगल्स की अननोन एंगल्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। इस फिगर्स में कुछ कंडीशन होती है, उस कंडीशन के अकॉर्डिंग इनकी वैल्यू हम फाइंड आउट करेंगे। ए पार्ट में ये हमारा टेरापिज्म है। टेरापिज्म में पेयर होता है एक पैरेलल लाइन का। पैरेललोग्राम में दोनों पेयर पैरेलल होते हैं, यहाँ पे एक पेयर होता है, यानी अपोजिट साइड हमारे पास एक ही पेयर होता है पैरेलल लाइन का। अब पैरेलल लाइन के हमारे पास कंडीशन होती है। पैरेलल लाइन में अगर एक ही साइड, थ्री कंडीशन होती है पैरेलल लाइन की। First is alternate angle equal होते हैं, second is corresponding angle equal होते हैं, थर्ड is transversal line के अंदर के एक ही साइड बने एंगल का सम वन एटी होता है। The sum of same side का एंगल का इज वन एटी। अब यहाँ पे देखो ये पैरेलल लाइन है और ये ट्रांसवर्सल लाइन है, इसके एक ही साइड बने एंगल का सम हमारे पास क्या होगा वन एटी। तो ए पार्ट में हम क्या करेंगे, जो एंगल ए है यानी हमारे पास उसकी वैल्यू और प्लस में एंगल डी, दोनों का सम हमारे पास क्या होगा वन एटी। रीजन में आप लिख सकते हो जो ए बी है हमारी लाइन ए बी पैरेलल है सी डी के, और पैरेलल की कंडीशन के कारण इन दोनों का सम हमारे पास वन एटी होगा, क्योंकि पैरेलल लाइन के एक ही साइड बने एंगल का सम वन एटी होता है। अब यहाँ से एंगल ए की वैल्यू एक्स और डी की वैल्यू वन थर्टी फाइव, दोनों का सम वन एटी। यहाँ से एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, वन एटी माइनस में वन थर्टी फाइव, यहाँ से जीरो फाइव, यहाँ से सेवन में से फोर्टी फाइव, तो हमारे पास x की वैल्यू हो गई फोर्टी फाइव। अब यही कंडीशन सेम यहाँ से ये दोनों पैरेलल लाइन है, ये ट्रांसवर्सल लाइन है और इसके एक ही साइड बने एंगल का सम, यानी y plus में सेवेंटी टू इक्वल टू हमारे पास क्या होगा वन एटी होगा। सेम साइड के एंगल है, एंगल ऑफ सेम साइड, एक ही साइड के एंगल हैं और रीजन है हमारे पास ए बी पैरेलल है सी डी के, दोनों लाइन पैरेलल है और उसके सेम साइड के एंगल है। अब यहाँ से y की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, y equal to one eighty as it is plus में सेवेंटी, यहाँ पे लेफ्ट हैंड में इधर जाएगा तो माइनस में सेवेंटी डिग्री, सेवेंटी टू डिग्री, यहाँ से एट और वन हंड्रेड एट, तो ये हमारे पास वैल्यू होगी y की। तो यहाँ से x और y की वैल्यू, x हमारे पास forty five, this is our answer.
सेकंड बी पार्ट के अंदर देखें, ये पैरेलल के साइन है, ये लाइन इस लाइन के पैरेलल है और ये लाइन इस लाइन के पैरेलल है। सबसे पहले इस फिगर में देखते हैं हमें क्लियर होगा कि जो वाई की वैल्यू पैरेलल लाइन में अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, तो यहाँ से जो वैल्यू y की वैल्यू हमारे पास क्या होगी 120। रीजन देंगे opposite angle, opposite angle parallelogram में। अब ये हमारे पास या तो आप इस ट्रांसवर्सल की हेल्प से निकाल सकते हो या हमारे पास अब ये एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल के S P R is a triangle, triangle की शेप में है। ट्रायंगल की प्रॉपर्टी क्या होती है, उसके तीनों एंगल्स का सम, यानी 120 प्लस में 40 और प्लस में जेड, तीनों एंगल का सम होता है हमारे पास 180। ट्रायंगल की प्रॉपर्टी है तो ट्रायंगल की प्रॉपर्टी अप्लाई करके हम इस पर जेड की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। जेड की वैल्यू क्या होगी, यहाँ से दोनों को मिलाकर 160 और लेफ्ट हैंड से उधर जाएगा तो माइनस का 160, यानी 180 में से 160 गए तो 20 डिग्री। यहाँ से जेड की वैल्यू हमारे पास होगी 20 डिग्री। सेम हमारे पास <clears throat> इसके अंदर या तो हम अगर ये हमें पता लग गया 20 डिग्री है तो पैरेलल लाइंस के ये दोनों पैरेलल लाइन है, इसके एक लाइन के इधर और एक लाइन के उधर अल्टरनेट एंगल होते हैं तो वो इक्वल होते हैं। तो यहाँ से ये 20, यहाँ से ये 20। अगर आप इस तरह से ध्यान न रहे तो आपको y की वैल्यू आ गई पता 120। ये भी हमारे पास एक ट्रायंगल बनती है, तो एक ट्रायंगल में 40, ये हमारे पास 120 और थर्ड एंगल x, तीनों मिलाकर हमारे पास होंगे 180। यहाँ से भी x की वैल्यू आपके पास आ जाएगी 60, 160 माइनस में 160 तो 20 डिग्री। यहाँ से इस तरह से आप x और y की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। सी पार्ट, ये भी हमारे पास टेरापिज्म की शेप है। टेरापिज्म जब एक लाइन पेयर है जो हमारे पास पैरेलल का एक ही पेयर है, पैरेललोग्राम में दोनों पेयर होते हैं। यहाँ से देखो पैरेललोग्राम है, दोनों पेयर हमारे पास पैरेलल होते हैं। टेरापिज्म में एक ही पेयर पैरेलल का होता है। अब ये लाइन पैरेलल हो गई तो ये ट्रांसवर्सल लाइन होगी हमारे पास, यानी इस तरह से ये हमारे पास ट्रांसवर्सल लाइन होगी। एक ही साइड दोनों एंगल्स का सम हमारे पास क्या होता है 180, यानी इस साइड दोनों साइड हमारे पास सी पार्ट में लिखेंगे जो एंगल टी है प्लस में एंगल डब्लू, दोनों एक ही लाइन के एक ही साइड बने एंगल दोनों के दोनों, दोनों का सम हमारे पास 180। रीजन में दोगे हमारे पास जो डब्लू ई पैरेलल है टी या एस टी के या टी एस के हमारे पास इस लाइन के ये पैरेलल है।
अब यहाँ से टी की वैल्यू बॉक्स है, इट मीन्स वो 90 का है, और यहाँ पे डब्लू पे दो एंगल बने हुए हमारे पास, जेड प्लस में 40, दोनों को लेंगे इक्वल टू 180। यहाँ से जेड की वैल्यू निकाल लेंगे 180, इन दोनों को मिलाकर 130 और लेफ्ट हैंड से राइट हैंड में जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो यहाँ से 50 डिग्री, जेड की वैल्यू हमारे पास हो गई 50 डिग्री। अब यहाँ से ये ट्रायंगल है, इसमें S W E, S W E is a triangle. Triangle है तो ट्रायंगल की प्रॉपर्टी अप्लाई कर सकते हैं। जब एंगल्स का मेंशन हो तो ट्रायंगल्स के तीनों एंगल्स का सम होता है 180, यानी 100 प्लस में 40 प्लस में एक्स, तीनों मिलाकर हमारे पास होंगे 180 डिग्री। एक्स की वैल्यू क्या निकालेंगे 180, इन दोनों को मिलाकर 140 और लेफ्ट से राइट में जाएंगे तो माइनस का 140, तो इट मीन्स 40 डिग्री होगी एक्स की वैल्यू। यानी एक्स हमारे पास 40 और जेड हमारे पास 50। This is our answer. D part में देखते हैं। अब हमारा डी पार्ट, इसमें ये पैरेललोग्राम है, ये लाइन आपस में पैरेलल है और ये लाइन इसके पैरेलल। पैरेललोग्राम में अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं यहाँ से। अब ये वाई है तो ये एंगल भी हमारे पास क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा, ठीक है, इसकी वैल्यू वाई, इसकी वैल्यू वाई। अब हम इसके पास आ गए। अब ये हमारी स्ट्रेट लाइन बनती है, यहाँ से देखिए complete straight line, straight line पे ये एंगल बना हुआ, इसको बोलते हैं हमारे पास कंप्लीट एंगल होता है हमारा 180 का। इस पे जितने भी पेयर बने हैं उनको बोलते हैं लीनियर। लीनियर मतलब एक लाइन को शो करता है। अब ये लाइन को शो कर रहा है तो ये लीनियर पेयर है। लीनियर पेयर के अंदर दो एंगल हैं, तो हमारे पास फर्स्ट लिखेंगे y प्लस में 20 इक्वल टू, यहाँ से पहले ऐसे लिख सकते हैं हम, जो एंगल P है इक्वल टू एंगल हमारे पास जो ये वाला एंगल है, एंगल N के, यहाँ से इंटीरियर एंगल्स, इंटीरियर, इंटीरियर क्योंकि N हमारे पास आउटसाइड भी है, इंटीरियर एंगल जो P है वो N के इक्वल है, इसलिए हमारे पास यहाँ से P की वैल्यू है तो जो इंटीरियर एंगल्स है, एंगल इंटीरियर एंगल N की हमारे पास क्या होगी, वैल्यू Y होगी। तो यहाँ से या फिगर में आप मेंशन कर दो, जो फिगर होगा उसमें आप मेंशन कर सकते हैं। यहाँ से Y है तो ये Y है। अब यहाँ से दोनों मिलाकर हमारे पास लीनियर पेयर होता है, हमारे पास 180 रीजन देंगे लीनियर पेयर।
अब यहाँ से हम y की वैल्यू निकालेंगे 180, यहाँ से 120 प्लस का इधर आएगा तो 120 माइनस का वैल्यू होगी 60 डिग्री। अब ये हमारे पास वैल्यू होगी 60। या तो हम ट्रायंगल की हेल्प से निकाल सकते हैं। ट्रायंगल में जब भी हमें दो एंगल्स का पता लग जाए थर्ड एंगल ऑटोमेटिकली निकल जाता है, दोनों तीनों का मिलाकर हमारे पास 180 होता है। या हम इस बाहर वाले एंगल की हेल्प से निकाल सकते हैं। इन दोनों का अगर किसी ट्रायंगल में, ट्रायंगल में बाहर कोई एंगल बना है तो उसके एडजस्ट एंगल को छोड़कर दोनों के सम के इक्वल होता है। अगर ये 120 तो इन दोनों को मिलाकर भी 120 आएगा। तो यहाँ से यानी इन दोनों को मिलाकर 70 और 50 120 होगा, तो यहाँ से इसकी वैल्यू 70 आएगी। या फिर हम ट्रायंगल्स की हेल्प से निकाल सकते हैं। इन जो हमारे पास M O N, M O N is a triangle, और ट्रायंगल में फर्स्ट एंगल 50, सेकंड हमने एंगल निकाला 60 और थर्ड एंगल हमारे पास हो गया एक्स, तीनों मिलाकर हमारे पास हो गए 180। एक्स की वैल्यू निकालेंगे 180, ये दोनों मिलाकर 110, इधर आएगा तो 110 माइनस में आ जाएगा, तो यहाँ से 70 डिग्री। एक्स की वैल्यू हमारे पास होगी 70 degree. Now question number 7, a quadrilateral given है, क्वाड्रिलेटरल है पी क्यू आर एस। अब इस P Q R S is a trapezium, क्या ये एक टेरापिज्म है? टेरापिज्म की क्वालिटी होती है उसकी एक पेयर होता है, ये टेरापिज्म है आपका। ये फर्स्ट पार्ट वाला यहाँ पे ये भी टेरापिज्म है और ये भी टेरापिज्म है। उसमें एक लाइंस का जो पेयर हमारे पास क्या होता है, पैरेलल का होता है, और पैरेलल की कंडीशन होती है उसके एक ही साइड के एंगल्स का सम 180 होता है। अगर यहाँ से यही कंडीशन हम इसके अप्लाई करेंगे, टेरापिज्म गिवन है। अब टेरापिज्म यानी फिगर बना लेते हैं, टेरापिज्म बोला तो टेरापिज्म की शेप दे लेते हैं हम इसको। इसमें दो लाइन हम बिल्कुल पैरेलल देंगे और थर्ड लाइन हम ऐसे भी कर सकते हैं। ये हमारे पास टेरापिज्म की शेप है। लिखेंगे पी, जिस सीरीज में दी उसी से पी क्यू आर एस, यहाँ से शुरू करूँ तो पी क्यू आर एस ऐसे स्टार्ट करेंगे। अब एंगल को नेमिंग कर लेते हैं। पी हमारे पास 42, क्यू हमारे पास 85 और आर हमारे पास 95 और एस हमारे पास 138। अब इसकी जो पैरेललोग्राम सॉरी टेरापिज्म की जो कंडीशन है कि अपोजिट साइड पैरेलल होना चाहिए। अगर अपोजिट साइड पैरेलल कब आएंगी, हम एंगल से चेक कर लेते हैं। एंगल गिवन है तो एंगल्स की हेल्प से हम चेक कर लेते हैं। यहाँ से अगर डिस्टेंस दी हो तो डिस्टेंस की हेल्प से पैरेलल लाइन की डिस्टेंस इक्वल होती है बीच की। यहाँ अब इन दोनों को एंगल P प्लस में S करेंगे और एंगल Q प्लस में R करेंगे, ये दोनों एक ही साइड के एंगल्स। अब यहाँ देखें 42 प्लस में वन थर्टी एट और यहाँ पे एट्टी फाइव प्लस में नाइन्टी फाइव। इन दोनों का सम हमारे पास क्या हुआ, एट और टू और eight ten, one carry, four four eight और वन, वन एटी आ गया। इन दोनों को प्लस करेंगे फाइव फाइव जीरो और नाइन नाइन एटीन, यानी दोनों का सम हमारे पास यहाँ से इन दोनों का सम वन एटी आ गया। It means ये क्या है, ट्रांसवर्सल के एक ही साइड की एंगल है, तो इन दोनों का सम वन एटी आने से ये दोनों लाइन पैरेलल होती है। This implies हमारे पास क्या होगी, पी क्यू पैरेलल होगी एस आर के। और अगर एक पेयर हमारे पास पैरेलल लाइन का हो, this implies is it is a it is a trapezium, ये हमारे पास टेरापिज्म है। Now question number eight, A B C D is a isosceles trapezium. Trapezium तो पता है कि अपोजिट साइड पैरेलल होती है, यहाँ ये पैरेलल गिवन है। आइसोस्केल्स यानी टू साइड इक्वल हैं, यहाँ से ये दोनों साइड इक्वल हैं। Find the value of x की hence and find the length of all side की, सभी साइड्स की हमने लेंथ फाइंड आउट करनी है। अब इसके अंदर देखो यही साइड हमारी पैरेलल वो इक्वल होंगी, पैरेलल गिवन है। अगर अदर साइड को हम इक्वल अगर लेके चलते हैं बाई मिस्टेक, वहाँ से हमारा आंसर नहीं आएगा। देखो सेवन एक्स प्लस में टू और इक्वल लेके चले यहाँ से थ्री एक्स प्लस में वन, यहाँ से थ्री एक्स, एक्स को इधर लेके आएंगे तो माइनस का हो जाएगा और वन माइनस में टू, दोनों को माइनस करेंगे तो फोर एक्स और यहाँ से माइनस का वन, एक्स की वैल्यू आई माइनस वन बाई फोर। तो एक्स की वैल्यू इस तरह से नहीं आएगी, हमारे पास कंप्लीट नंबर में आएगी और न नेगेटिव आएगी। तो यहाँ से हमें क्लियर है कि ये साइड इक्वल नहीं है, हमारे पास अपोजिट साइड ही आइसोस्केल यानी अपोजिट साइड इक्वल मिलेगी। तो इसमें ये हमें आपको हिंट दिया था कि आप बाय मिस्टेक सोचो कि कौन सी लाइन इक्वल हो सकती है, तो यहाँ आपकी अपोजिट साइड ही इक्वल होंगी। ये लाइन अगर पैरेलल है तो उसकी अपोजिट साइड इक्वल। तो यहाँ से टेरापिज्म गिवन है, आइसोस्केल गिवन क्या है हमारे पास, राइट कर लेते हैं। A B C D is a is an isosceles trapezium है, वो टेरापिज्म है। ओके, तो this implies हमारे पास क्या होगा, जो ए डी, ए डी ये वाली लेंथ इक्वल होगी बी सी के। अब ए डी की वैल्यू हमारे पास क्या है, सेवन एक्स प्लस में टू और बी सी की लेंथ हमारे पास क्या है, सिक्सटीन। अब यहाँ से हम वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं एक्स की, सेवन एक्स सिक्सटीन प्लस का टू है, इधर आएगा तो माइनस का टू हो जाएगा।
लेफ्ट से राइट जब भी मूव करेंगे, प्लेस चेंज करेंगे तो साइन चेंज होते हैं। ये हमारा 14 हो गया एक्स की वैल्यू, 14 7 यहाँ मल्टीप्लाई में इधर आएगा तो डिवाइड में, सेवन टू जा फोर्टीन, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू हमारे पास हो गई 2। अब एक्स की वैल्यू 2 आते ही हम सबकी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ से सी डी, सी डी की वैल्यू क्या होगी, थ्री एक्स प्लस में 1, और यहाँ एक्स की वैल्यू पुट करेंगे 3 मल्टीप्लाई में 2 इक्वल टू प्लस में थ्री टू जा सिक्स और प्लस वन यानी सेवन हो गई। और यहाँ से ए डी की वैल्यू, जो ए डी की लेंथ गिवन है सेवन, एक्स की जगह हम 2 पुट करेंगे प्लस में टू, सेवन टू जा फोर्टीन और प्लस टू यानी सिक्सटीन, अपोजिट साइड इक्वल है, वैसे भी इसकी वैल्यू 16 ही आनी थी। ए बी की वैल्यू हमारे पास क्या होगी, एट, एक्स की जगह 2 पुट करेंगे माइनस में थ्री, एट टू जा सिक्सटीन माइनस में थ्री यानी हमारे पास 13। तो सभी साइड क्या होंगी, 7, 13, 16 और 16। This is a answer. Dear students, if you like our video then like and share the video and also subscribe the channel. Thank you.